नमस्कार दोस्तों, welcome to my channel. Channel strip का सेकेंड पार्ट हम लोग आएंगे आज, जिसमें टूल्स है, सैचुरेशन है और लिमिटर है, तीनों पार्ट है। तो देखिए, हमने ऑलरेडी चैनल स्ट्रिप पहले कर दिया, उसके बाद इंसर्ट किया। मतलब इंसर्ट अभी कुछ दिया नहीं है, जस्ट चैनल स्ट्रिप दिया है, थोड़ा सा इक्यू किया है, जो हम लोग किया था पहला पिछले चैप्टर में हम लोग जो किया था तो वही हम लोग किया है। अभी हम लोग समझेंगे जैसे कि एनवेलप क्या होता है। जैसे टूल्स के अंदर दो चीज़ है, एक होता है डीएसएस डीएसआर और एक होता है एनवेलप शेपर। तो एनवेलप शेपर और डी डीएस डीएसआर, तो ये दोनों का अंदर फ़र्क क्या है, ये पहले हम लोग देखेंगे। तो फ़र्क यही है, जो करके जो आवाज़ होता है, जैसे कि जो हम लोग कोई भी गाना में हम लोगों को मिलता है, कोई भी गाना में हम लोग देख देख सकते हैं, क्योंकि जो जगह पर सा का ज़्यादा चर्चा है जो गाना में आया है, तो उसमें थोड़ा ज़्यादा इसका उच्चारण ज़्यादा होता है, तो उस जगह में हम लोग इसको डी डी एस आर यूज़ कर सकते हैं। तो डी एस आर के अंदर है क्या, तो देखिए अगर डी एस आर हम लोग सिलेक्ट किया है तो हम लोग इधर एक रेंज ऑटोमेटिकली आ जाएगा। जैसे कि ये जो जगह आप लोग देख रहे हैं, इसको हम लोग बढ़ा भी सकते हैं, थोड़ा सा थोड़ा सा बढ़ा सकते हैं। तो नॉर्मली हिसिंग sound जब आते हैं ना, तो वो थोड़ा शार्प हो जाता है, वो थोड़ा आ, कान में लगता है। जैसे कि जो इस होना चाहिए वो इसमें वो ठीक मतलब उससे ज़्यादा होता है, और अगर आप लोग EQ भी करोगे तो एस भी और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो ये प्रॉब्लम होता है डी जो सा का उच्चारण में होता है। तो बेसिकली ये ज़्यादातर दिखाई देता है डायनेमिक डायनेमिक में नहीं दिखाई देता है, ज़्यादातर दिखाई देता है नॉर्मली जो कंडेंसर है उसमें थोड़ा ज़्यादातर दिखाई देता है। तो अगर हम लोग चाहे तो कोई भी जगह को सिलेक्ट करके हम लोग वो जगह को सुन सकते हैं सोलो बना के, जैसे कि उसमें फिल्टरिंग कितना हो रहा है, ठीक है। तो सोलो मतलब क्या है, ओनली डीएसएस का डीएसआर काम करेगा, और उसका हिसाब से हम लोग देखेंगे लो फ्रीक्वेंसी और हाई फ्रीक्वेंसी एडजस्ट हम लोग करेंगे। उसके बाद रिलीज, रिडक्शन, थ्रेशोल्ड। तो ये तीनों प्रॉब्लम, तीनों तीनों बटन है। थ्रेशोल्ड तो आप लोग जानते ही हो, थ्रेशोल्ड पॉइंट हम लोगों को सेट करना पड़ता है। अगर वो थ्रेशोल्ड का अंदर आएगा तब वो काम करेगा। तो उसके लिए मैनुअल ऑप्शन है, तो इसको अगर ऑफ करेंगे तो ये मैनुअल थ्रेशोल्ड आप लोग कितना डीबी में रखना चाहते हो, कितना डीबी का, अगर माइनस ट्वेंटी फाइव का मतलब क्या है, माइनस ट्वेंटी फाइव से नीचे अगर जाएगा तो उसको अलाउ नहीं करेगा, और माइनस ट्वेंटी फाइव में होगा और उसका अंदर ये फ्रीक्वेंसी आएगा तभी ये एक्टिव होगा, नहीं तो एक्टिव नहीं होगा। तो पहले सुन लेते हैं क्या हम लोग करना चाहते हैं, पहले इसको ऑफ करते हैं, इसको सुन लेते हैं।
ಪನ್ನಗಭೂಷಣ नमः शिवाय नमः शिवाय।
अभी इसको एक्टिव करते हैं।
महादेव शिव साई महेश्वर
तो देखिए ये जो ये जो जगह आ रहा है छोटा छोटा करके ये ये जो ये जो ये जो दिख रहा है तो ये ईश्वर शंभू जो बोल रहे हैं ना, ये ईश्वर इस जगह पर सौ थोड़ा ज़्यादा है, तो इसीलिए वो उसको हाइट कर दे रहा है।
महादेव शिव साई महेश्वर
तो हाई फ्रीक्वेंसी इतना में रखा गया है फिफ्टीन थाउजेंड, इसको थोड़ा सा हम लोग कम कर सकते हैं, और लो फ्रीक्वेंसी हम लोग थोड़ा और भी कम कर सकते हैं, मतलब हम लोग पोजीशन चेंज कर सकते हैं। अभी चेंज करके सुनते हैं,
शम्भो पार्वती रमणा पन्नगभूषण नमः शिवाय नमः शिवाय।
अभी सुनिए,
महादेव शिव साई महेश्वर शम्भो।
ये डीएसआर का, डीएसएस का, डीएसआर का मेन फैक्टर है। मतलब हम लोग कोई भी जगह पर, जो जगह पर एस का उच्चारण ज़्यादा है, वो जगह हम लोग उसका जो फ्रीक्वेंसी रेंज आता है, तो वो फ्रीक्वेंसी रेंज को हम लोग लॉक कर सकते हैं। जैसे कि वो जगह का सौ का उच्चारण ज़्यादा नहीं होगी, हो गया। और इसका रिडक्शन, रिडक्शन मतलब क्या है, कितना रिडक्शन हम लोग करेंगे। अगर सौ उसका साथ मिल गया है, जुड़ गया है, तो जुड़ जाने के बाद क्या होता है, नॉर्मली इसका थोड़ा सा लेवल थोड़ा बढ़ जाता है। तो उसके लिए हम लोग रिडक्शन कितना करेंगे, हम लोग रिडक्शन कितना करेंगे उसके हिसाब से हम लोग देख सकते हैं इधर। और नॉर्मली इसको हम लोग ज़ीरो में ही रखेंगे। अभी ज़्यादा सौ इसको करने का बाद ही अगर सौ अगर ज़्यादा आएगा तो हम लोग उसको थोड़ा सा कम करेंगे। मगर नॉर्मली इसका जो फीचर्स है, ये इसका मेन थ्री डी बी पर ऑटोमेटिकली है, रिडक्शन लेवल थ्री डी बी है, मतलब सा का उच्चारण थोड़ा थ्री डी बी कम हो जाएगा। हो गया। अभी ये हो गया थ्रेशोल्ड हो गया। रिलीज, रिलीज का मतलब क्या है, जो जो जगह पर एक गेट ओपन हो रहा है, हम लोग गेट ही बोल रहे हैं क्योंकि ऑटोमेटिक ये डीएसआर है, ऑटोमेटिक काम करेगा, ऑटोमेटिक थ्रेशोल्ड का काम करेगा। तो ऑटो थ्रेशोल्ड जब हम लोग एक्टिव कर दिया है तो वो अपने आप खुद समझ लेगा, जैसे कि हाँ ठीक है ऑटो थ्रेशोल्ड में दिया है तो इसका जब वो ओपन गेट जब खुलेगा उसके कितना बाद गेट को बंद करेगा, तो वो उसका डिफरेंस है 150 मिली सेकेंड, ठीक है, वो है रिलीज, रिलीज टाइम। तो रिलीज उतना तक जाएगा, उसके बाद वो बंद कर देगा, ठीक है। ये हो गया एक पॉइंट। दूसरा पॉइंट जो है सैचुरेशन, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है सैचुरेशन। सैचुरेशन क्या है, अभी तो कोरोना का टाइम में सभी लोगों को सैचुरेशन मालूम हो गया है। मतलब सैचुरेशन होता क्या है, बेसिकली ऑक्सीजन सैचुरेशन अगर कम हो जाएगा तो आदमी लोगों को थोड़ा सांस का प्रॉब्लम होगा, ऐसे ऑडियो में भी होता है।
ऑडियो में भी होता है क्या, सैचुरेशन अगर कम हो जाएगा, मतलब ऑडियो का जो डेंसिटी है वो डेंसिटी अगर कम हो, बहुत सारे लोग हमको क्वेश्चन किया है सर आ, आप जब ऑडियो एक्सपोर्ट कर रहा है थोड़ा सा वॉल्यूम कम हो जा रहा है, मतलब थोड़ा सा हमको उतना ज़्यादा मज़ा नहीं हो रहा है। जैसे कि Cubase के अंदर से हम सुन रहे हैं बहुत मज़ा आ रहा है, और Cubase से जब एक्सपोर्ट करके बाहर निकल रहा है तो मज़ा कुछ अलग हो जा रहा है। तो वो मज़ा नहीं हो रहा है जो पंची है जो चाहिए, हम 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 लोगों को जो चाहिए वो पंची ठीक ठीक से नहीं बन पा रहा है। तो ये है सैचुरेशन, मतलब ऑडियो सैचुरेशन बोलते हैं, क्योंकि हम लोग बहुत सारा इफेक्ट्स लगाते हैं, बहुत सारा काम करते हैं, और आ, कुछ कुछ हम तो देखा है इंसर्ट में पूरा पूरा टोटल है, मतलब जितना सारा है सब टोटल भर दिया है, जितना सारा है। ये भी ये भी हम कुछ देखा है चैनल में ऐसा ऐसा किया है, तो ये भी भर दिया है, ये भी भर दिया है। तो उसके बाद भी थोड़ा सा sound क्या होता है, मतलब एक आदमी को जितना उसको परेशान करोगे, मतलब जितना उसको छेड़छाड़ करोगे उतना ख़राब होता जाएगा। मगर हम ये नहीं सोचते हैं, हम लोग ख़राब रिकॉर्डिंग कर रहे हैं, रिकॉर्डिंग अगर ख़राब हो जाएगा ना तो आप कुछ भी छेड़छाड़ करो उतना अच्छा नहीं मज़ा मिलेगा। तो इसीलिए देखिए ये जो रिकॉर्डिंग है, ये रिकॉर्डिंग बहुत अच्छा क्वालिटी का रिकॉर्डिंग है, सैम्पल है एक, ये हमारा रिकॉर्डिंग किया है नहीं, मतलब ये हमारा एक सैम्पल्स है जो हम यूज़ करते हैं, कुछ रिकॉर्डिंग में हम यूज़ करते हैं। मतलब ये हम स्टूडियो में जाके रिकॉर्ड किया था तो उसका हिसाब से सैंपल बना के लिया था, क्योंकि ये बाद में यूज़ होगा हम जानते थे, इसीलिए हम इसको यूज़ कर रहे हैं। तो इसका हिसाब से अगर हम लोग सैचुरेशन को ऑन करेंगे तो देखिए सैचुरेशन का तीनों पार्ट है, ठीक है, एक मैग्नेटो पार्ट है, उसके बाद टेप सैचुरेशन है और ट्यूब सैचुरेशन है। तो पहले मैग्नेटो पार्ट में हम लोग देख लेते हैं क्या होता है, कुछ नहीं करके क्या होता है। पहले इसको ऑफ करते हैं, ठीक है, अभी नहीं चल रहा है,
महादेव शिव साई महेश्वर शम्भो पार्वती रमणा पन्नगभूषणा।
ऑन करते हैं,
नमः शिवाय नमः शिवाय।
समझ गया, ऑफ करते हैं,
महादेव शिव साई महेश्वर शम्भो महादेव शिव साई महेश्वर शम्भो पार्वती रमणा पन्नगभूषणा। नमः शिवाय नमः शिवाय।
महादेव शिव साई महेश्वर शम्भो। महादेव शिव साई महेश्वर शम्भो। पार्वती रमणा पन्नगभूषणा।
इसको सोलो करके सुनता है।
नमः शिवाय नमः शिवाय।
देखिए थोड़ा इसको ऑक्सीजन दे दिया, बेसिकली यही है, थोड़ा ऑक्सीजन डाल दिया है और इसका अंदर जो मीटरिंग है वो मीटरिंग के हिसाब से आप लोग हेडफोन में सुनोगे तो हम 200% श्योर श्योर एकदम आप लोगों को डिफरेंट मिल जाएगा, मतलब आप लोग समझ पा जाओगे। जैसे कि यूट्यूब में हम ये देंगे, उसके बाद आप यूट्यूब से सुनोगे, फिर भी आप हेडफोन में सुनोगे तो आपको थोड़ा सा डिफरेंस मिल जाएगा। जैसे कि विदाउट सैचुरेशन विथ सैचुरेशन तो होता ही है, जब आदमी लोगों को ऑक्सीजन लेवल कम हो जाता है उसको ऑक्सीजन देना ही पड़ता है। तो ऐसे ही बात है, सैचुरेशन कितना हम लोग देना चाहते हैं वो हम लोग एडजस्ट कर सकते हैं, एक नंबर। उसके बाद आउटपुट लेवल को एडजस्ट कर सकते हैं जो हम लोग नहीं करेंगे, क्योंकि क्या है आउटपुट लेवल पहले हम इसको एफ थ्री में जाएंगे, एफ थ्री में जो इस, हम, हम लोगों का जो मेन जगह है, मेन जगह मतलब जो स्टूडियो आउट है उसमें हम लोग इंसर्ट करेंगे, एनालाइजर लगाएंगे और सुपरविजन। ये बहुत अच्छा मतलब हमारा बहुत फेवरेट का है, तो इसका हम लाउडनेस में जाएंगे, लाउडनेस में जाके एक बार चला के देख लेंगे,
महादेव शिव साई महेश्वर शम्भो।
ठीक है।
महादेव शिव साई महेश्वर शम्भो।
अभी माइनस फिफ्टीन चल रहा है शॉर्ट टर्न और इंटीग्रेटेड, ठीक है।
पार्वती रमणा पन्नगभूषणा।
अभी क्या है, हम लोग जब इसका साथ रिवर्ब और डिले एडजस्ट करेंगे देंगे, तब क्या होगा, थोड़ा sound कम हो जाएगा। पहले भी हम बोल चुका है, बहुत सारा tutorial में बोला है, थोड़ा जितना सारा इफेक्ट लगाओगे तो इफेक्ट उसका अंदर घुसेगा और घुसने का बाद क्या कर, स्टैटिक इफेक्ट के बारे में बोल रहा है, तो जब घुसेगा उस उस टाइम में वो थोड़ा थोड़ा कम हो जाए, मतलब उसको थोड़ा सा जगह छोड़ना पड़ेगा, जो जगह में वो ऑक्यूपाई करके बैठा है उसको थोड़ा सा छोड़ना पड़ेगा, तो वो एडजस्ट करना पड़ेगा। तो हम बार में जाते हैं, फिर से चलाते हैं।
नमः शिवाय नमः शिवाय।
ऑलमोस्ट हम लोगों को ये ठीक ही है जो एल हम लोगों को लग रहा है। आ, अभी हम लोग नॉर्मली जाएंगे किस में, लिमिटर में जाएंगे। अच्छा sorry sorry tape saturation. Tape saturation में क्या होता है, टेप पहले हम बोला था आप लोगों को, आ, पहले पहले हम लोग जो पिक्चर उठा था उठाता था तो उसमें क्या है, फिल्म रहता था। फिल्म में क्या होता है, वो वेक्टर ग्राफिक्स होता है। नॉर्मली उसमें पिक्चर आप जितना बड़ा करोगे फटेगा नहीं। जैसे कि कोरेल ड्रॉ में अगर कोई काम करोगे तो कोई वर्ड लिखोगे उसको थाउजेंड परसेंट जूम कर दो, फटेगा नहीं। मगर पिक्सल में क्या होता है, एक पिक्चर अपने कैमरा में उठाया है, आपका मोबाइल का मोबाइल में उठाया है, उसको एक्सट्रीम जूम करो, देखो फट जाएगा, dot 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 होके आएगा। मगर टेप में ऐसा होता नहीं है। पहले पहले टेप यूज़ होता था, अभी टेप उतना ज़्यादा यूज़ हो, नहीं हो रहा है। अभी डिजिटली बहुत सारा आ, हम लोग बोल सकते हैं मॉड्यूल निकल गया है जो ये सैचुरेशन को ठीक करता है, खींच के उठाते हैं जगह को, इसीलिए वो sound कार्ड का अंदर डीएसपी रहता है, डिजिटल सिग्नल प्रोसेसर बोलते हैं उसको। तो डिजिटल सिग्नल प्रोसेसर मतलब इधर से जब उधर उसका अंदर जाएगा, जैसे कि एक हम थोड़ा सा, जैसे कि आपका सिग्नल निकल रहा है, निकल के एक जगह में घुस रहा है, इसको हम लोग बोल सकते हैं मॉड्यूल, ठीक है। तो मॉड्यूल में जब जाएगा तो ये हम लोग तो प्रोसेस डिजिटली कर रहा है, तो उसका डिजिट के हिसाब से जाएगा, जैसे कि zero one zero one zero one binary के हिसाब से जाएगा, मतलब कंप्यूटर जो लैंग्वेज है उसके हिसाब से जाएगा। तो वो क्या करेगा, उससे फाइंड करके जो जगह लॉस हुआ है, सैचुरेशन हुआ है, उसको थोड़ा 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 करके सैचुरेशन आप कर देगा, फटेगा भी नहीं और आउटपुट जो आएगा एकदम क्रिस्टल क्लियर, मतलब आ, कुछ प्रॉब्लम ही नहीं है। और आपका मशीन का कुछ आ, ऐसा ऐसा हो रहा है जैसे स्लो हो जा रहा है, ऐसा भी ऐसा भी बात नहीं है, मतलब एकदम सिंपल से चलेगा, बहुत अच्छा चलेगा। तो ये ये तो सभी का खरीदने का मतलब ये रेंज का बाहर है। हम अपोलो का बारे में बोल रहे हैं, जैसे कि यूएडी के बारे में बोल रहे हैं, बहुत सारा ऑनलाइन भी होता है, जैसे कि स्लेट का होता है ऑनलाइन वर्चुअल मतलब मिक्सिंग मास्टरिंग टूल होता है। तो सभी के लिए ये ठीक नहीं है, मतलब सभी का इसका बाहर है, सभी सभी ने नहीं ले पाएंगे, तो हम लोगों को करना पड़ेगा थ्रू सॉफ्टवेयर बेस्ड ही करना पड़ेगा। जैसे कि हम लोगों को जो sound कार्ड है वो sound कार्ड के लेके हम लोग अगर टेप सैचुरेशन को ऑन करें तो चला के देखते हैं,
महादेव शिव साई महेश्वर शम्भो।
ऑफ करते हैं, समझ गया।
महादेव शिव
थोड़ा ना जैसे कि एक आदमी ऊपर का आ, कुछ पकड़ नहीं पा रहा है तो नीचे से कुछ एकदम उसको पुश करके उसको आ, मतलब जैसे वो पकड़ पाए उसका सिचुएशन बना दे रहा है। तो ये है टेप सैचुरेशन, टेप सैचुरेशन। तो टेप सैचुरेशन बहुत ही बहुत ही काम का चीज़ है। जैसे कि पुराना पुराना ज़माना में जो था टेप में रिकॉर्डिंग होता था तो स्पूल बोलते थे उसको। तो स्पूल का हिसाब से जो उसका जो क्वालिटी है बहुत अच्छा है। जैसे कि रिकॉर्ड प्लेयर का जो क्वालिटी है, रिकॉर्ड का जो क्वालिटी, उसका जो मटेरियल है, हम पहले भी बोल चुका है, उसका मटेरियल ना 96 के तक सपोर्ट 96 के तक सपोर्ट करता है, जो हम लोगों को डीवीडी और सीडी में सपोर्ट नहीं करता है। तो टेप सैचुरेशन में हम लोग अगर इधर जैसे कि ये ड्राइव हो गया, ये लो फ्रिक्वेंसी हो गया, हाई फ्रिक्वेंसी हो गया और ये आउटपुट हो गया, तो ड्राइव को थोड़ा सा चेंज करते हैं, देखते हैं चलाते चलाते क्या हो रहा है।
साई महेश्वर शम्भो। पार्वती रमणा पन्नगभूषणा।
नमः शिवाय नमः शिवाय। महादेव शिव साई महेश्वर शम्भो। महादेव शिव साई महेश्वर शम्भो।
थोड़ा सा बड़ा है, 14.6 हुआ है। अभी तो इसके अंदर बहुत सारा इंस्ट्रूमेंट पड़ेगा, उसके बाद हम लोगों को देखना पड़ेगा क्या हो रहा है। तो बड़ा है और हम लोग आउटपुट अभी भी हाथ नहीं लगाएंगे, क्योंकि आउटपुट सभी में हाथ लगाओगे तो एक टाइम में लिमिटेड से एडजस्ट नहीं कर पाओगे एकदम 100%। सभी सभी का आउटपुट है तो आप लोग चाह रहे हो क्या इसका इफेक्ट भी काम करे और इसका आउटपुट भी काम करे, तो इसका भी आउटपुट है, इसका भी आउटपुट है, इसका भी आउटपुट है, इसका भी आउटपुट है, सभी का आउटपुट है। सब बढ़ाते बढ़ाते जाओगे तो इधर लास्ट में जब आओगे तो ये जगह पर एडजस्ट नहीं कर पाओगे ठीक से। तो ये हो गया टेप सैचुरेशन। इसका बहुत डिटेल डिटेलिंग में हम लोग जा सकते हैं, मगर यूट्यूब में डिटेलिंग में इतना जाने से एक tutorial दो घंटा का हो जाएगा, मतलब समझाने के लिए दो घंटा हो जाएगा। ट्यूब सैचुरेशन, ट्यूब सैचुरेशन क्या होता है बेसिकली, इसमें भी सेम चीज़ ही रहता है, मगर पहले पहले हम लोगों को जो होता था, जो रेडियो, जो पुराना ज़माना का जो रेडियो था उसके अंदर कुछ बल्ब टाइप का लगा हुआ था, रहता था, तो ठीक है। तो उसमें क्या होता है, जब वो जितना आ, उसको पुश कर रहा है, जैसे कि जितना सैचुरेशन हो रहा है वो बल्ब मतलब उसको ज, उसका लेवलिंग भी उतना ऐसे होता है। जैसे कि आप लोग लाइट एंड sound देखा है शायद, तो लाइट एंड sound में क्या होता है, लाइट का साथ साथ sound का भी काम होता है, sound का साथ साथ लाइट का भी काम होता है, ऐसा होता है। तो ये भी देखिए बल्ब का माफी काम करेगा,
पार्वती रमणा पन्नगभूषणा। नमः शिवाय नमः शिवाय।
फट जा रहा है।
महादेव शिव साई।
अगर जितना बूस्ट करोगे, ज़्यादा बूस्ट अगर हो जाएगा ना, वो बल्ब ज़्यादा जलने लग जाएगा, और ज़्यादा अगर जलेगा तो आपको सोचना पड़ेगा ओवरलोड हो रहा है, ओवरलोड हो रहा है और ओवरलोडिंग चल रहा है, इसको ठीक करना पड़ेगा। क्योंकि नहीं तो ये थोड़ा क्या होगा, जब एक्सपोर्ट रेंडर करोगे तो ओवरलोड होके फटने लग जाएगा और सुनने में भी अच्छा नहीं लगेगा। हो गया ये तीनों का पार्ट अलग-अलग करके, इसका अलग-अलग करके हम चैनल में तो देंगे। और देखिए इसके ऊपर इन डेप्थ जाने के लिए तो ट्यूशन लेना पड़ेगा, मतलब ऑनलाइन सीखना पड़ेगा। एक नंबर पॉइंट जो आप लोगों को नंबर मिलता है उसमें जो हमारा चैनल में नंबर दिया हुआ है उसमें अगर आ, हमको मैसेज करोगे तो हम बोल देंगे हाँ ठीक है हम सिखाएंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं, उसका टाइमिंग हिसाब से ठीक कर देंगे। उसका जो चैप्टर्स है कौन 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 सा कौन सा चैप्टर्स हम लोग टोटल कंप्लीट करेंगे, mixing, mastering, arrangement, sound choosing, sound making, सभी सभी इसके अंदर रहेगा। तो पूरा 64 टू 65 चैप्टर्स है जो चैप्टर्स हम लोग कवर करेंगे। तो वैसे तो ठीक है, हम एक एक करके दे रहे हैं, जस्ट समझाने के लिए बोल रहे हैं जो ऐसे ऐसे होता है। लास्ट में हम लोग आएँगे लिमिटर में आएँगे, ब्रिकवेल लिमिटर, मैक्सिमाइजर और स्टैंडर्ड लिमिटर। पहले स्टैंडर्ड लिमिटर में हम लोग जाएँगे, देखेंगे क्या हो रहा है। जो हम लोग आउटपुट थोड़ा कम ज़्यादा करेंगे तो इधर से ही करेंगे।
महेश्वर शम्भो।
नहीं फट रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है।
महादेव शिव साई महेश्वर शम्भो। पार्वती रमणा पन्नगभूषणा। नमः शिवाय नमः शिवाय।
एक डीबी बूस्ट किया है,
महादेव शिव
अभी तो एक डीबी बूस्ट किया है। अभी हम लोगों को देखना पड़ेगा उसमें क्या हो रहा है, मतलब ये जो इसका इसका जो है एल इसका क्या हो रहा है।
साई महेश्वर शम्भो। महादेव शिव साई महेश्वर शम्भो।
माइनस फिफ्टीन है और भी थोड़ा बढ़ा सकते हैं हम लोग।
पार्वती रमणा पन्नगभूषणा। नमः शिवाय नमः शिवाय।
इनपुट भी एक डीबी बढ़ा दिया,
महादेव शिव साई
अभी उधर थोड़ा ज़्यादा हो जाएगा। अभी इसका अंदर आते हैं मैक्सिमाइज़र। आप लोग जानते ही हो मैक्सिमाइज़र क्या करता है, मैक्सिमाइज कर देता है। जैसे जैसे कि इनपुट किस कितना में आ रहा है और आउटपुट कितना करना चाहते हो, उसका हिसाब से मैक्सिमाइज़र काम करता है। तो इनपुट इधर और एक मिक्स ऑप्शन है, एक आउटपुट ऑप्शन है, और आउटपुट का रेंज भी दिया हुआ है, ठीक है, ये माइनस सिक्स डी तक है, हम लोग बढ़ा भी सकते हैं, कम भी कर सकते हैं।
महेश्वर शम्भो। महादेव शिव साई महेश्वर शम्भो।
देखिए ये क्लासिक है, ये मॉडर्न है,
पार्वती रमण नमः शिवाय।
नॉर्मल लगाते हैं, मतलब उतना ज़्यादा हम लोग बूस्ट नहीं करेंगे जो जिसमें मैक्सिमाइज, और मैक्सिमाइजर इधर से लगाना नहीं चाहिए। हम एक्चुअली इसके बारे में आ, पहले भी बोल चुके हैं। मैक्सिमाइजर एक्चुअली मिक्स ट्रैक में लगाते हैं और सिंगल ट्रैक में लिमिटर लगाते हैं। लास्ट में जो है ब्रिकवेल लिमिटर। तो इसमें क्या है, इसमें भी थ्रेशोल्ड है और उसका बाद रिलीज है। थ्रेशोल्ड क्या होता है आप लोग तो जानते ही हो। जो पॉइंट हम लोग सिलेक्ट करेंगे वो है, इसको अगर ऑटो रिलीज कर देंगे तो ऑटो रिलीज के हिसाब से चलेगा, steinberg के हिसाब से जो उसका सेटिंग है उसके हिसाब से चलेगा।
महादेव शिव साई महेश्वर शम्भो। महादेव शिव साई महेश्वर शम्भो। पार्वती रमणा पन्नगभूषणा।
नमः शिवाय।
ठीक है, तो हमारा हिसाब से इसका जो है इसको हम लोग स्टैंडर्ड लिमिटर यूज़ करेंगे और स्टैंडर्ड लिमिटर यूज़ करके हम लोग इसको एडजस्ट करेंगे। मतलब ये जो छः ऑप्शंस है चैनल स्ट्रिप के अंदर, ये हो जाने का बाद हम लोग इंसर्ट में ना इस टाइप का कुछ नहीं देंगे, जैसे कि नॉइज़ गेट नहीं करेंगे, आ, उसके बाद कंप्रेशन नहीं करेंगे, क्यों क्योंकि दो बार करने का कोई ज़रूरत ही है नहीं, ठीक है ना। उसके बाद D S S D S R इधर से करेंगे, ट्यूब भी इधर से, मतलब सैचुरेशन भी इधर से देखेंगे, और सैचुरेशन के अंदर भी आप लोग टेप सैचुरेशन यूज़ कर सकते हो, बहुत अच्छा है, क्वालिटी भी बहुत अच्छा है, और ट्यूब भी यूज़ कर सकते हो, मैजेंटो भी, कोई मतलब जो आप लोगों को अच्छा लगेगा। हम थोड़ा डिवाइडेड करके सभी का क्या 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 रिजल्ट्स हैं हम बोल दिया तो अच्छा लगेगा, उसका हिसाब से आप लोग ये काम कर सकते हो। तो ये हो गया पूरा एक चैनल स्ट्रिप का जो Cubase 11 pro में कंप्लीट दिया हुआ है, इससे बाहर कुछ लगता नहीं है। मतलब ये इसको लेके ही आप लोग थोड़ा सा वोकल को नहीं तो कोई भी इंस्ट्रूमेंट को ठीक कर सकते हो, बहुत अच्छा से काम कर सकते हो, इसीलिए दिया हुआ है, क्योंकि इतना सजा के 11 pro में दिया हुआ है जो आप लोग बहुत अच्छा से इसको यूज़ कर सकते हो। छोटा छोटा टूल है, आप कर भी सकते हो, इंसर्ट में लेके भी कर सकते हो, जैसे कि नॉइज़ लिया, नॉइज़ गेट ले लिया है, कंप्रेसर ले लिया, ऐसा भी होता है, मगर ये शॉर्ट में इतना अच्छा कंप्लीट हो जाएगा तो ये इतना अच्छा लगेगा आप लोगों को, करने से आप लोगों को पता लगेगा। तो आज का ये tutorial है, तो फिर भी एक बार हम बोल रहे हैं, चैनल में जो नंबर दिया हुआ है वो नंबर पे किसी भी अगर क्वेश्चन रहेगा, किसी भी सब्जेक्ट का ऑडियो का रिलेटेड, किसी भी सब्जेक्ट के ऊपर, हम कोशिश करेंगे आप लोगों को बोलने का। पहले हमको व्हाट्सअप करो, प्रॉब्लम बोलो, उसके बाद हम चैनल में वीडियो देंगे। और आप लोग थोड़ा अगर चैनल अच्छा लग रहा है, वीडियो अगर अच्छा लग रहा है तो थोड़ा सा हमको सपोर्ट करो, चैनल को थोड़ा सा आगे बढ़ाने के लिए आप लोग थोड़ा शेयर भी करो। Thank you दोस्तों, thank you for watching this video.